राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएँगे करवा चौथ की कहानी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। एक गाँव में एक साहूकार के सात बेटे और एक बेटी थी। सातों भाई बहन में बहुत प्यार था। करवा चौथ के दिन सेठानी ने सातों बहुओं और बेटी के साथ करवा चौथ का व्रत रखा। सातों भाई हमेशा अपनी बहन के साथ ही भोजन करते थे। उस दिन भी भाइयों ने बहन को खाने के लिए बोला तो बहन बोली, मेरा आज करवा चौथ का व्रत है, इसलिए जब चाँद निकलेगा तभी खाना खाऊँगी। भाइयों ने सोचा कि हमारी बहन तो भूखी रहेगी, इसलिए एक भाई ने दिया लिया और एक भाई ने छलनी ली और लेकर पहाड़ी पर चढ़ गए। दिया जलाकर छलनी से ढक दिया और एक बहन भाई जो बहन के पास आया और उसने कहा कि बहन चाँद उगाया है, अर्घ देकर खाना खा लो। बहन ने भाभियों से कहा, भाभी चाँद देख लो, अर्घ दे दो। तब उसकी भाभी बोली, बाई जी ये चाँद तो आपके लिए उगा है, आप ही देख लो, हमारा चाँद तो देर रात को उगेगा। बहन भाइयों के साथ खाना खाने बैठ गई। भोजन का पहला कौर खाने लगी तो उसमें बाल आ गया, दूसरा कौर खाने लगी तो उसमें कंकड़ आ गया और तीसरा कौर खाने लगी तो ससुराल से बुलावा आ गया कि तुम्हारा पति बहुत बीमार है, बहू को जल्दी भेज दो। माँ ने बेटी के कपड़े निकालने के लिए तीन बार अपना बक्सा खोला। तीनों बार ही सफ़ेद कपड़े हाथ में आए। लड़की सफ़ेद कपड़े ही पहनकर ससुराल के लिए रवाना हो गई। माँ को किसी अनहोनी की आशंका होने लगी। माँ ने सोने का एक सिक्का उसकी साड़ी के पल्लू में बाँध दिया और कहा, रास्ते में जो भी मिले सबके पैर छूते हुए जाना और जो अमर सुहाग का आशीर्वाद दे उसे यह सिक्का देकर पल्लू में गांठ बाँध लेना। रास्ते में बहुत से लोग मिले, वह सबका पैर छूती हुई आगे बढ़ने लगी। लोगों ने उसे सबने बहुत आशीर्वाद दिए, पर अमर सुहाग का आशीर्वाद किसी ने भी नहीं दिया। ससुराल पहुँचने पर उसने देखा कि जेठ की लड़की पालने में झूल रही थी, तो उसने उसके पैर छू लिए। जब वह उसके पैर छूने लगी तो जेठ की लड़की बोली, सीली हो सपूती हो, सात पूत की माता हो। यह आशीष सुनते ही उसने सोने का सिक्का निकालकर उसे दे दिया और पल्ले में गांठ बाँध ली।
घर के अंदर प्रवेश किया तो कमरे में पति का मृत अवस्था में जो पति मिले, उसने पति को ले जाने नहीं दिया। अब अपने पति को लेकर वह बाहर, घर के बाहर झोपड़ी बनाकर रहने लगी और अपने पति की सेवा करने लगी। सास जो बचा हुआ ठंडा बासी भोजन होता था, उसे नौकरानी के हाथ यह कहकर भिजवा देती कि जा मुर्दा सेवनी को खाना दिया। कुछ दिन बाद माघ महीने की तिल चौथाई तो उसने माता से प्रार्थना की कि हे माता, मुझे मेरी गलती का पश्चाताप है, मुझे माफ़ कर दो। हे चौथ माता, मेरा सुहाग मुझे लौटा दो, मेरे पति को जीवित कर दो। माता ने कहा, यह मेरे हाथ में नहीं है, बैसाखी चौथ माता तुम्हारा सुहाग लौटाएँगी। बैसाखी चौथ पर उसने फिर प्रार्थना की तो माँ ने कहा, जो बहादुरी चौथ माता आएगी, वे तुम्हारा सुहाग तुम्हें लौटा देंगी। बहादुरी चौथ माता आई, बहू ने उससे भी प्रार्थना की कि हे माता, मेरा सुहाग लौटा दो। तो बहादुरी चौथ माता ने कहा, सबसे बड़ी कार्तिक चौथ माता तुमसे नाराज़ है, उनकी नाराज़गी के कारण तुम्हारे साथ यह हो रहा है, उन्हें प्रसन्न करने पर ही तुम्हें जो चाहिए वह मिलेगा। कार्तिक महीने की चौथ माता स्वर्ग से उतरी तो गुस्से में उसने कहा, उससे जो कहने लगी, भाइयों की बहन करवा ले, दिन में चाँद उगानी करवा ले, व्रत भांडनी करवा ले। चौथ माता ने जब उससे कहा तो वह उसने चौथ माता के पैर पकड़ लिए और विलाप करने लगी। जब भी चौथ माता ने फिर कहा, भाई, सात भाइयों की बहन करवा ले, दिन में चाँद उगानी करवा ले, व्रत भांडनी करवा ले। तो बहू विलाप करती हुई चौथ माता से कहने लगी, हे चौथ माता, मैं ना समझ थी, इसलिए मुझसे भूल हो गई, मुझे इतना बड़ा दंड मत दो। आप तो जग की माता हैं, सबकी इच्छा पूरी करने वाली हैं, मेरी बिगड़ी बनाओ माँ, मेरा सुहाग लौटा दो, मेरे पति को जीवित कर दो। माता ने खुश होकर उसे अमर सुहाग का आशीर्वाद दे दिया। अब उसका पति जी उठा और उठाकर बोला, मुझे तो बहुत नींद आई। तब तक उसने अपने पति को बताया कि वह बारह महीने से उसकी सेवा कर रही है और चौथ माता ने उसका सुहाग उसे लौटाया है। पति ने कहा, हमें चौथ माता का उद्यापन करना चाहिए। उसने चौथ माता की कहानी सुनी और उद्यापन कर चूरमा बनाया। दोनों खा पी कर चौपड़ खेलने लगे।
नौकरानी खाना लेकर आई तो यह देखकर दंग रह गई और तुरंत जाकर उसकी सासू को बताया। सासू ने आकर देखा तो बहुत खुश हुई। बहू से पूछा कि बहू, यह सब कैसे हुआ? बहू ने सास के पैर छुए और बताया कि यह चौथ माता का आशीर्वाद है। सभी लोग चौथ माता की कृपा देखकर बहुत खुश हुए। सभी स्त्रियों ने पति की दीर्घायु के लिए चौथ माता का व्रत करने का निश्चय किया। हे चौथ माता, जैसे साहूकार की बेटी का सुहाग अमर किया, वैसे ही सभी का करना। कहने सुनने वालों को, हुंकारा भरने वालों के सभी के सुहाग अमर करने। बोलो मंगल करनी दुख हरनी, करवा चौथ माता की जय।